हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं suzlon energy के बारे में और इस वीडियो में आज आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट्स देखने को मिलने वाली हैं जो कि सुजलॉन से रिलेटेड हैं और यहाँ पे उन लोगों के लिए एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट न्यूज़ है जिन्होंने राइट इशू में अप्लाई किया था और जिनका अभी अगर देखो तो कुछ सिनेरियो जो है वो पेंडिंग है। तो वीडियो को पूरा देखिए अच्छे से, आप लोगों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। सुजलॉन की तरफ से नोटिस दिया गया है, उसमें बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन किया गया है। तो यहाँ पर वीडियो लास्ट तक देखिए, सारी चीज़ें समझ में आएगी, एमएफ से लेके टारगेट से लेके और जो इंपॉर्टेंट नोटिस है वो भी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो वीडियो को एंड तक आप जरूर देखिए, वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखो यहाँ पे जो फ्राइडे की क्लोजिंग हुई थी वो आपको देखने को मिली थी थोड़ी सी नेगेटिव। शेयर अगर आप देखोगे तो जिस अकॉर्डिंग भाग रहा था पिछले कुछ टाइम से, अभी इसमें एक रुकावट देखने को मिल रही है। शेयर चालीस रुपए के ऊपर के लेवल पर सस्टेन अभी नहीं कर पा रहा है। 38.75 पर शेयर की क्लोजिंग आपको देखने को मिली, लगभग 0.77% की नेगेटिव मूवमेंट के साथ। ठीक है, तो जो एक क्रूशियल लेवल है जो आपको याद रखना है वो है 40 का, क्योंकि 40 के ऊपर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि शेयर अभी सस्टेन नहीं कर पा रहा है। अब देखो यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बन जाती है कि जो ओवरऑल अभी तक का जो माहौल है उसमें अगर आप देखो, देखो एक टाइम पे 2017 में ये शेयर ट्रेड कर रहा था उन्नीस रुपये के आसपास। फिर अगर आप देखते हो तो ये 2020 के आसपास ये शेयर आपको एक दो रुपये पर भी ट्रेड करते हुए नजर आया। उसके बाद ये काफ़ी टाइम तक जो है वो आठ रुपये के लेवल पर ट्रेड करा और जैसे ही आठ रुपये के लेवल को यहाँ से क्रॉस देखने को मिला उसके बाद फिर शेयर में आपको मोमेंटम देखने को मिला और शेयर अच्छे खासे चवालीस रुपये के लेवल तक भी गया। लेकिन अगर आपको ये नहीं पता है कि शेयर जब आया था यानी कि लिस्टिंग हुई थी तो वो किस प्राइस पे हुई थी, तो वो आप यहाँ पर देख पाओगे कि 510 रुपये के आसपास की प्राइस पर आपको यहाँ पे इसकी लिस्टिंग प्राइस देखने को मिली थी और यहाँ पे 2005 में कंपनी का आईपीओ देखने को मिला था। यानी कि पोटेंशियल काफ़ी अच्छा था सुजलॉन का, लेकिन कुछ इश्यूज़ की वजह से आपको यहाँ पर देखने को मिला कि शेयर में जो मोमेंटम है वो डाउन साइड पे देखने को मिल गया और जिस अकॉर्डिंग फिर इनका डेट जो है बढ़ते हुए चला गया, उसके बाद से भी चीज़ें जो है वो थोड़ी सी ख़राब हुई और शेयर एक पेनी स्टॉक बन गया। लेकिन आज के टाइम पे ये एक अच्छे खासे प्राइस पर ट्रेड होते हुए नज़र आ रहा है। अब ये बात हो गई यहाँ पे अभी तक की क्या हालचाल जो रहे हैं अभी तक। अब मैं आपको डायरेक्टली जो नोटिस आया है उस पर लेकर चलता हूँ।
देखो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, डेट आपको देखने को मिल रही है 9 दिसंबर, लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख पा रहे होगे, और ये एक्सचेंज को जानकारी दी गई है। सब्जेक्ट आप पढ़ो, सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी। Second reminder cum forfeiture notice for the shareholders of partially paid up equity shares on which the call money is to be paid of Suzlon Energy Limited. यानी कि आपको पता ही होगा जब ये शेयर आठ नौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था तो सुजलॉन ने राइट इशू लाए थे अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स के लिए, और उसमें क्या होता है कि अगर आप अप्लाई करते हो तो आपको जो कॉल मनी होती है वो पे करनी होती है। तो अब अगर आप यहाँ पर देखोगे तो बहुत सारे शेयर होल्डर्स हैं जिनके पास ये नोटिस गया होगा लेकिन उनको नहीं पता चला होगा, एनी how जो भी सिनेरियोज रहे होंगे तो उस वजह से उन्होंने अभी तक अपनी जो कॉल मनी है वो पे नहीं करी है। और ये अब सुजलॉन की तरफ से एक बारी पहले भी नोटिस दिया गया था, तब भी मैंने वीडियो के थ्रू कवर करके बताया था, ताकि अगर कोई शेयर होल्डर ये वीडियो देख रहा हो तो उसके लिए फ़ायदा हो जाए जिसने राइट इशू में अप्लाई करा था। और अब कंपनी की तरफ से सेकंड और मेरे ख्याल से फाइनल रिमाइंडर होगा, जिसमें जो राइट इशू जिन्होंने अप्लाई करे थे और जिन्होंने अभी तक कॉल मनी पे नहीं की है, उन लोगों के लिए ये नोटिस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो जिन भी लोगों ने अप्लाई किया था वो देख लें, मेल वगैरह चेक कर लें, अपना जो भी डीमैट वगैरह वहाँ पे जाके देख लें और जो भी प्रोसीजर उसको फॉलो करें, सो that आपको जो कम प्राइसेस पे जो शेयर मिल गए थे उसका फ़ायदा बना रहे। अदरवाइज़ फिर ये जो है वो फॉरफिट कर ली जाती हैं, आपसे शेयर वापस ले लिए जाते हैं, ऐसा कुछ प्रोसीजर रहता है। बाकी साथ के साथ अगर आप यहाँ पे देखोगे तो इन्होंने जो है वो न्यूज़पेपर में भी ये जो इश्तेहार बोल सकते हो या फिर नोटिस है वो दे दिया है, सो that अगर यहाँ पे जो शेयर होल्डर्स हैं वो अगर न्यूज़पेपर भी पढ़ रहे हैं, एनी how अगर उनसे जो है वो मेल वगैरह मिस हुआ हो तो वो यहाँ से भी देख सकें। ठीक है, तो ये भी एक अच्छी बात है कि इन्होंने पूरी तरीके से मेंशन कर दिया है। साथ के साथ इन्होंने ये भी बताया है कि जो payment for the first and final call has to be made immediately but not later than twenty six of December. छब्बीस दिसंबर की डेट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है जिन भी लोगों ने राइट इशू में अप्लाई किया था। उसके बाद आप इसमें फिर पेमेंट नहीं कर पाओगे और फिर प्रोसीजर रहेगा वो देखने को मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये भी बता दिया गया है कि कैसे कैसे आप पेमेंट कर सकते हो, नेट बैंकिंग यूपीआई के थ्रू भी, डीडी यानी कि डिमांड ड्राफ्ट के थ्रू भी आप यहाँ पे देख सकते हो। ओवरऑल यहाँ पे पूरी तरीके से मेंशन कर दिया है। तो मेरे ख्याल से ये एक अच्छी चीज़ है जिसमें सारी चीज़ों को मेंशन किया है। अब दूसरी न्यूज़ पर चलें तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि share of Suzlon Energy, Mazagon Dock, S J B N and Kalyan Jewellers could enter AMFI's mid cap category in January. यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एम्फी की लिस्ट आएगी जनवरी में और यहाँ पे नब्बे पचानवे परसेंट तो तय हो ही चुका है कि जो सुजलॉन है वो अब स्मॉल कैप से मिड कैप कैटेगरी में जाते हुए नजर आने वाला है। और यहाँ से एक बारी अगर ऐसा हो जाएगा, जब लिस्ट फाइनल आ जाएगी तो शेयर के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट हो जाएगा। ऑलरेडी एमएससीआई इंडेक्स में इसकी एंट्री हो चुकी है, ग्लोबल इनफ्लोज आने स्टार्ट हो चुके हैं। साथ के साथ एम्फी की अगर ये मिड कैप कैटेगरी में भी चला जाएगा तो वहाँ से भी एक स्टेबिलिटी थोड़ी सी शेयर में आनी स्टार्ट हो जाएगी। इसके साथ साथ और भी स्टॉक्स हैं जैसे कि एस जे वी एन है, मझगांव डॉक है, कल्याण ज्वेलर्स है, ये भी एंटर करेंगे मिड कैप में। यानी कि एक जब ये लिस्ट आ जाती है ना तो मतलब 90 टू 95% तय हो जाता है कि ये जाने ही वाले हैं इस लिस्ट में। तो एक अच्छी चीज़ ये भी है। और यहाँ पे फर्स्ट वीक आपको जनवरी में ये लिस्ट देखने को मिल जाएगी और ये फरवरी से जुलाई नेक्स्ट ईयर तक एप्लीकेबल रहती है। हर साल में दो बारी ये आपको चेंजेस देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ये एक अच्छी चीज़ है। बाकी अब मैं आपको एक बारी जल्दी से जो म्यूचुअल फंड्स हैं उन्होंने क्या कुछ चेंजेस किए हैं वो दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख पाओगे कि मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बंधन के फ्लेक्सी कैप ने ही 12% की इसमें जो प्रॉफिट बुकिंग बोल सकते हो आप, तो वो देखने को मिल रही है। साथ के साथ अगर हम यहाँ पे बात करें तो देखो बंधन ने फिर से अपने सेविंग फंड्स में भी, यानी कि स्टर्लिंग फंड जो है उसमें 18% से बिकवाली करी है। बंधन ने अपने ई एल एस एस में भी 20% से बिकवाली करी है। एच डी एफ सी ने मल्टी कैप में 20% से बिकवाली करी है। यू टी आई के स्मॉल कैप ने साढ़े चौदह पंद्रह परसेंट से बिकवाली करी है। यानी कि अभी तक का जो डेटा निकल के आया है उसमें तो लग रहा है कि म्यूचुअल फंड्स थोड़े से जो है वो यहाँ से एग्जिट करते हुए नज़र आए हैं लास्ट मंथ में, यानी कि नवंबर में। जब एग्जैक्ट जो शेयर होल्डिंग डेटा निकल के आएगा तब उसमें परसेंटेज टर्म्स में भी समझ में आ जाएगा। तो फिलहाल सुजलॉन के लिए ये सारी न्यूज़ थी जो कि मैंने आपके साथ शेयर करी है। वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।